आज हम बनाने जा रहे हैं पंजाबी आम का अचार उसके लिए हमने ये धाई किलो राम किला आम लिए हैं हमने ये राम किला आम इसलिए लिए हैं क्योंकि इसका गुद्दा जादा होता है और फाइबर कम होता है आम वही लेने चाहिए जो जिसकी गुठली ऐसे पकी होई होनी चाहिए कच्ची गुठली वाला साल भर नहीं टिकेगा ऐसे कड़क वाली गुठली जो पूरी तरह से पक जाए ये लेना चाहिए तो हमने ये धाई किलो आम कटवा लिए इनके पीसिस आप अपनी मर्जी से कटवा सकते हैं हमने ऐसे कटवाए हैं उनको अच्छे से वाश कर दिया चदर पर पैलाकर रात भर पंखे के नीचे सुखा लिया देखिए ये पूरी तरह से सूख चुके हैं अब इनका अचार डालेंगे तो चलिए आम का अचार डालना शुरू करते हैं सबसे पहले ये सब मसाले मिक्स कर लेंगे नमक हमने सवा 300 ग्राम लिया है ये हमने सेंदा नमक लिया है अचार के लिए ये बैस होता है हम पहले इतना ही सवा 300 ग्राम ही डालेंगे अगर बाद में कम लगेगा तो और भी ड पुछी दान है यह भी सभा 100 ग्राम लिया इसका भी हमने दरदरा पाउडर बना लिया लाल मिर्ची पाउडर है हमने इसमें देगी मिर्च का इस्तेमाल किया इससे अचार का कलर बहुत अच्छा अरत है यह 75 ग्राम है तो अगर आप दूसरी तिखी मिर्च डाल रहे हैं तो 50 ग्राम ही डाल लिए तूकि यह कम तिखी होती है इसलिए हम 75 ग्राम डाल गए है हल्दी 50 ग्राम कलांजी 30 ग्राम अब इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने से चार बनाना सान हो जाते हैं तो कि सब मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं एक जैसा ही नमक सब लगेगा सब मसाले अच्छे से मिक्स हो गए, इसमें हमने टोटल धाई किलो में आधा लीटर तेल डालना है, लेकिन पहले हम थोड़ा सा डालेंगे तक इसकी पेस्ट बन जाए, यह हमने सरसों का ओईल लिया है, इसको भी अच्छे से मिक्स हो लेंगे, इसमें हमने 100 ग्राम ओईल डाला है, यह दिखिए, ऐसे यह हो गया, पेस्ट बन गई इसकी, अब इसमें हम थोड़े थोड़े आम करके डालते जाएंगे, और ऐसे मसाले के साथ उसको मिक्स करेंगे, और बरनी में साथ-साथ भरते जाएंगे, ऐसे अचार डालना इजी हो जगता है, साथ में थोड़ा-थोड़ा मसाला भी डालते जाएंगे और ये आम भी डालते जाएंगे इसी तरह ऐसे सब आम्मों को भी मिक्स करके बर्णी में भरते जाएंगे यह हमने एक बरणी भर ली है बाकी जो बच गया है वो दूसरी बरणी में डाल लेंगे अब इसमें उपर से हम ओयल डालेंगे टोटल हमने धाई किलो में आधा लीटर ओयल डालना है आप जैदा भी डाल सकते हैं आधा हम धाई सो ग्राम या तीन सो ग्राम इसमें डालेंगे और धाई तीन सो ग्राम उसमें डालेंगे अब इसको ढखकल लगा देंगे और 5-6 दिन इसको धूप में रखना है अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेंगे और इसको 5-6 दिन के लिए धूप में रखेंगे और सुबाश शाम इसको ऐसे हिलाना है पूरी बढ़नी को अचार भी पूरा मिक्स हो जाए तापी अच्छे से इसमें अचार बनाते वकत सिरफ इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें नमक और मसाले सब बराबर क्वान्टिटी में होने चाहिए तो ही आपका अचार अच्छे पूरा साल भर ठीकेगा और आम भी अच्छी क्वालिटी के लेने चाहिए इसमें गिला बिल्कुल भी पानी क एक छिटा भी नहीं पढ़ना चाहिए जो बरनी आप इसमाल कर रहे हैं वो बिल्कुल सूखी होनी चाहिए और एर टाइट होनी चाहिए तो अब इसको हम धूप में रखेंगे पांच-छे दिन बाद हमारा अचार खाने लाइक हो जाएगा तो ये देखिए हमारा पिछले साल का अचार बच्चा है बिल्कुल बराबर है ना यह नरम पड़ा है ना इसका मसाले में कोई फरक पड़ा है तो आप ऐसी इसी तरीके से अचार बनाएए तो आपका भी अचार साल भर टिकेगा तो ये रही हमारी आज की रस्पी आम का अचार आप इसे ज़रूर झाल के जिये, thanks for watching.